पड़ाम और खास तोर पर जब पूरे देश की बेटी माँ बेहनों का सम्मान, स्वाभिमान, अभिमान, उसकी प्रपिष्ठा और इज़त, ना तो सिस्टम, ना तो पड़िवार, ना तो अपने लोग, और ना ही समाद, वीतर से कोई रस्पेक्ट ना हूँ, बेटियों को माँ बेहनों को भगवान की तरफ पूज लिया जाते हैं, लेकिन इज़त नहीं की जाते हैं, और जुगे जुगे इज़त नहीं हुआ, राम के बिगर सीता की कोई मंदिर ने, पारवती की कोई मंदिर ने, राधा, रुक्मनी की कोई मंदिर ने, आप इतिहास उठा करके देखिए, बस दुर्गा काली लक्ष्मी, जहां डर है या आवशकता है, लक्ष्मी से पैसे आएंगे हैं, दुर्गा काली से डर है, तो उसकी पूजा मीरा की नहीं, अहलिया की नहीं, कुसलिया की नहीं, बस परमपरा बची विये, हमने एक युद के समय, देश के मा बेहनों ने, अपने अपने पडिवार के भी जवानों को एक धागा, रक्षक कवच के रूप में बांदा था, कि ये बेहन की दुआएं, बेहन ने तो दिल से दुआ दी थी, लेकिन आज रक्षा बंधन सिर्फ एक परमपरा बन गई है, मैं सबसे पहले ऐसे समय पर हम पुना एक मजबूत संकल्प के साथ कि हमारा समर्पन और हम सब की प्रतिष्ठा को जो प्रतिष्ठित करने वाला समाज है, वो है बेटी, वो है माँ, वो है बेने, फिर्दे से ऐसे समय में जो बिलकुल करुना और ममता से भरा हुआ एक साफ दिल से अपने भायों के प्रतिष्ठि उनकी संबेदना है, इस अफसर पर धेर सारी सुबकामना है, बिहार के हर माँ बैनों को और हर भायों को, कि आप निशित रुप से रिष्ठे को समझिए, रिष्ठा एक इमोशनल होता है, चचिं होता है, रिष्ठे आंकार में नहीं चलते, रिष्ठे हमेशा बिना प्रतिक्रिया दिये हुए भी हम आगे बर सकते हैं, मैं बदाई देता हूँ, आज सावन का अंति महिना, शीव अराद गुरु को हम सब एक नए मानव कल्यान के लिए अपने को समर्पीत करते हैं, बदाई हर सीव पड़िवार को, और जो लोग शिर्फ धर के कारण नहीं, पाप और पुन के कारण नहीं, भगमान से मांगने के कारण नहीं, जो लोग शीवरात्री में दिल से गए हों, उनको भी बदाई, मैं एक बात आगरह करूंगा, कि मैंने परंपराओं के रिष्टे और पूजा को तु देखा है, लेकिन मुझे याद है करोना, जहां पर मा, बहन, बेटी, सारे रिष्टे खत्म हो गए थे, कोई किसी को टच नहीं करता था, करोना के पहले तो लगता ही था जब हम महनों को बांज कहते थे, सती बना देते थे, बिद्वा, हमेशा महिलाओं का एक्स्प्लैटेशन हुआ, पूरुष को कभी भी बांज, बिद्वा सती नहीं बनाया गया, और आज भी सारडिक, समाजिक, आर्थिक उरुप से सुषन, बेटी, महिलाएं की ही होती है, ऐसे समय में, जब करोना के बीच आये थे, तो मुझे लगा कि इस दुनिया में कोई रिष्टा नहीं है, निसानियत नहीं है, कोई emotions नहीं है, बस हम लोग जी रहे हैं धक्यान इसी बिचारों के कारण, कि हमें साधी करनी है, हमें रिष्टे निवाने हैं, समाज चलाने हैं, पड़िवार बढ़ाने हैं, इसी लिए करना है, ऐसा नहीं है, एक दूसरे के रिष्टक्ट के लिए होता है, चाहे पतनी के तरब से हो, चाहे पती के तरब से हो, चाहे बहन के, चाहे भाई, चाहे मा इसे लिए जब रक्षा बंधन की बात आती है तो करोना मुझे परिशान कर देता कि रिष्टे नहीं है इस दुनिया में मां कोख में रखती है नौ मेना पिता लेकिन पतनी आने के बाद पतनी की प्राथमित्ता पहले होती है परंपुराओं के मुताबिक मां नब्य प्रतिस दृष्टे कब्जोर हो जाते हैं मां को दो साल देने के लिए पतनी से पूछना होता है रिष्टा कैसा है आप अंदाजा कीजिए जो खून का नहीं हो पंजाब से दिल्ली से बाहर से हमला बंबै से अलग हों से जिसको हम जानते नहीं है वो हमारे लिए अंतरंग है यह रिष्टा है और उस रिष्टे की इज़त जादे हो जाती है लेकिन जो नौ मेना कोक में मां रखती है उन्हें कभी ब्रिद आसरम में तो कभी शरकों पर या कभी दो बक्त की रोटी दे करके और एक घर में बूरे माबाब को रख देते हैं उसकी खुसियों का ख्या कुछ नहीं करते हैं जैसे लगातार ब्रून हत्या देहज में जो आप बेटी को जलाते हैं वो भी किसी की बेहन है ना आप अपनी बेहन से आज राकी बनवा रहे हैं लेकिन ब्रून हत्या जब बेटी को तो कौन सी रिस्ता है ब्रून हत्या जब तक नहीं रुकेगा और जब तक किसी भी किम्मत पर आप दिहेज में बेट्यों को जलाना बंद नहीं करेंगे और बेट्यों को एक दोस्ट होना अलग बात है एक अच्छे रिष्टे उना अलगात है लेकिन डिद्रिश्टे मैं असे सेक्स्वल सोशन ही रिष्टे हैं तो बिल्कुल गलत है मेरा आगरा है एक अच्छा दोस्त हो सकता है बहन भाई बेटी कोई भी पतनी मां लेकिन जो हालात है सोशल मीडिया के चलते इंस्टाग्राम के चलते ड्रक्स के चलते और समाजिक एवरनेस नहीं होने के चलते जो इसाह आप मतलगे बात्चत् नहीं होती है कोई थिन चारशर स्वालों तक को नयायंने मिलता है तेजाब की घठना पर बीबी पर शोशन करना अब धैनो के जमीन के हिस्से में आज यदी कोई बहन अपनी जमीन में थोरी सी हिस्से मत मांगे दे दीजिए, मांग ले तो रिष्टे नहीं बचेंगे, रक्षा बंधन नहीं होगा, राकी नहीं बांगे जाने हैं, इसलिए रिष्टा ना देने की होती है, लेने की नहीं होती है, कर जरा उसको संवाजिक आर्थिक शोसन की स्काफना करणा कर ना कर दो लिजिए और भूं मत कि हें ज़ला ये नहीं अप सभी लोग 50 States कि अव्दारना विन्हों और बेटियों की प्रति और करोना तो आपर जांते ही हैν रिष्प कोई चीज नहीं होता तो रिस्टे को महसूस करिए बुरायों से मुच्छी और कि घ Ungarnat को रोके यदि आप जब तक दूस्रों के परोशि कि बेहनों को अपनी बेहन नहीं समझते यदि उस रिस्टे तो ऐसे पर्द को नहीं मनाना ज्यादे अच्छा है पुना एक बार आपको बदाई मुबारक बार धन्वार नमस्कार